हाई अब्रीवान वेल्कम बैक विद यू लेक्षर प्लांट बिना लिट्रिशन और इसमें हम बात करने वाले हैं किसी एक प्लांट के बेसिक रिपकर्मेंट जो होती है वो मेंली तीन चीजों को होती है पहली उसे लाइट चाहिए होती है जिसके तुरू वो क्या करता है फ जो कि Metabolic Reaction जो होती है प्लांट के अंदर उनके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होती है जो उसके प्लांट की Growth and Development या फिर उसके विकास में सहायक होती है ठीक है तो पहले समझ लेते हैं Mineral से इसे के लिए होते क्या है तो एक Common भासा में हम बात करते हो यह इनको Chemical Compounds कह सक कहते हो आप Chemical Compound जिनको Hindi में कहते है रासाइनिक पदार्थ किस सरे के रासाइनिक पदार्थ जो नेचर में क्या होते है तो हम कह सकते हैं किस से मिलकर बने होते हैं तीब मिलकर बने होते हैं One और More Elements एक या एक से अधिक तत्वों से अब Elements तो आपको समझ में आ गया होगा तत्व मतलब समझ में आ गया न मेंडलीव की है हम कह सकते हैं कि 19 या 19 के आसपास ऐसे कि अर्थ यह प्लांट दूसरा पॉट यहां पर बेसिकली यह दिखाय गया है कि जो लाइट का सॉर्स से आपको पता चल गया हुगा लाइट सा सॉर्स कहीं इधर से आ रहा है इसी ले प्लांट क्या हो गया उसकी Direction में मुड़ गया है ठीक है तो हम बात कर रहे थे कि minerals होते है 19 के आसपास होते हैं लेकिन 19 में भी अगर इसके source की बात करें तो 19 को 19 minerals soil से नहीं कुछ minerals ऐसे होते हैं जिनको यह water या carbon dioxide से भी obtain करते हैं ठीक है तो उसके basis पे हम बात करें तो हम minerals को जो की 19 है numbers में more or less यह 19 का मतलब fixed नहीं है यह आप समझ लेना कि 19 के लाबर एक और भी नहीं होगा बैसे तो अगर आप plant को analyze करोगे तो उसके dry matter में near approximate 60 elements आपको मिलेंगे और बहुत सारे elements ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ fire plants में पाए जाते हैं जैसे selenium, silicon बगारा lower plants में नहीं होंगे ठीक है तो यह वो 19 minerals है जो plants को चाहिए ही चाहिए इसके बिना इसका growth and development ही हो सकता इसलिए उनको बोलते essential minerals यह essential elements ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते हैं पहले हम बात करेंगे कि H2O और CO2 से कौन-कौन से minerals plant obtain करता है फिर बात करेंगे soil से obtain करने जाले minerals की ठीक है तो अगर H2O और CO2 से बात करें तो आपको इसको देखके ही समझ में आ रहा होगा hydrogen oxygen and carbon तीन ही है elements इसमे hydrogen oxygen carbon और oxygen तो H2O और CO2 से जो minerals plants absorb करता है वो कौन-कौन से hydrogen oxygen और carbon अगर इनकी percentage बात करें percentage in context of dry matter of plants किसी भी plants के आप किसी भी parts को लो और इसको पूरी तरह से dry कर दो dry का मतार समझ रहना इसमें 0 percentage of water तो उसमें अगर आप analyze करोगे तो 6% के something आपको मिलेगा hydrogen 45% के आसपास आपको मिलेगा carbon sorry oxygen and 45% ही मिलेगा आपको carbon तो इन तीनों का अगर हम sum करो तो इसका sum इन तीनों का sum निकल के आता है approximate 96 ठीक है और जो major elements है जो essential elements है प्रांस ले चाहिए ही चाहिए वह है 19 मतलब हम कहा सकते हैं कि 100% requirement 19 elements अगर पूरे करते हैं तो उसमें से 96% जो elements ही होते हैं वो सिर्फ 3 ही elements है ठीक है अब बचे कितने 4% तो soil से जो absorb होने वाले minerals है वो किसमें होंगे 4% में होंगे ठीक है अब soil से जो elements ही absorb करता है उनको भी हम 2 category में divide करते हैं अब 2 category में क्यों करते हैं कुछ elements ऐसे होते हैं जो प्लाण्ड को ज़्यादा मातAR में चाहिए होते हैं ठीक है और कुछ ऐसे होते हैं जो कम मातरा में चाहिए होते हैं ज्यादा का मतलब large तो जो large amount में चाहिए हैं उनको NCrT में उसमें बतागया है more than 10 milli mole per kg और जो small amount में चाहिए होते हैं या less small तो नहीं कह सकते grammatically गलत हो जाएगा sorry सक्तिमान less amount में जो चाहिए होते हैं इसको हम कह सकते हैं कि less amount मतलब less than 10 milli mole per kg ठीक तो बात करते हैं तो जादा amount में इसको जो चाहिए होते हैं वो कौन-कौन से हैं number one nitrogen N इसको मैं यहाँ पर color change कर लेता हूँ ठीक है तो इसका बहतर रहेगा कि हम यहाँ पर यह वाला color रहे हैं पहला nitrogen दूसरे number पर है potassium यह जो मैं इनका order लेख रहा हूँ यह इनका hierarchal order है मतलब जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे वैसे जैसे इनकी amount गटती जाएगी ठीक है तो potassium उसके बाद calcium, ca, 4th number पर आएगा magnesium 5th number पर आजाएगा आपका magnesium, phosphorus, 6th number पर आजाएगा आपका sulfur, 7th number पर आजाएगा SI, silicon ठीक है याद रहेगा nitrogen, potassium, calcium, magnesium, phosphorus, sulfur and silicon अब इसमें से हम बात करें तो nitrogen, potassium, calcium इसकी percentage होती है 3% बाकी कि ये जो 4 बचे ये होते है 0.6% ये वे क्यों बता रहा हूँ, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ थाक भी आपको पता चलता रहे कि कौन कौन से elements से ज़्यादा मात्रम चाहिए होते है कौन से कम मात्रम चाहिए होते है यहाँ देखो 4% elements थे, 4% में 3% तो जो amount थी वो रही ने पूरी कर दी ठीक है, nitrogen, potassium, calcium में इसका मतलब साहब है कि सबसे ज़्यादा जो चाहिए होता है essential elements में hydrogen, oxygen, carbon की बाद तो वो होता है nitrogen फिर उसके बाद potassium, फिर उसके बाद calcium इसके बाद magnesium फिर इसी तरह से इनकी amount घटती जाती है ठीक है, आप देखो, यहाँ पर इनकी amount कितनी होगी large amount की तो इनने पुरा कर दिया 3.6% और कुल आपकी कितनी थी, 4% तो बचा कितना, सिर्फ 0.4% 4-0 को सकते हो आप, तो जो less amount या, कम आत्रा में कम आत्रा में जो element चाहिए होते है plants को, वो सिर्फ और सिर्फ क्या तो 0.40 amount को fulfill करते हैं, contribute करते हैं, कौन-कौन से हैं, बात कर लेते हैं, इसमें, no.1, इसको chlorine, पूरा ही लिख देता हूँ, no.2, iron, F-E जिसको आप कहते हो, no.3, iron के बोरॉन, no.4, manganese, ma, sorry सक्तिमान होगे हैं आपर, ma, g, a, n, e, s, e, no.5, no.5 पे आजाएगा आपका sodium, सबको पता होगा, no.6 पे आजाएगा आपका zinc, no.7 पे आजाएगा आपका copper, और इसके बाद बचेंगे 8 और 9, 8 नमबर पे आपका nickel, and molybidnam आजाएगा आपका 9 नमबर पे, last में आजाएगा आपका ये, molybidnam, ठीक है, B, E, D, E, N, U, M, तो ये हुए आपके less amount में लिये जाने वाले, plant के दौर आपटो इनके जना ले, nutrients, तो एक नम इनको और दिया जाता है, इनको जो कहा जाता है, जो large amount में चीं होते है इनको कहा जाता है, Macronutrients और जो कम मात्रा मची हो तो इनको कह जाता है Micronutrients ठीक है समझ में आ गया तो ये वो elements है जो plants के लिए क्या कहलाते है 19 essential elements अब जरूरी नहीं है मैंने पहले भी आपको पता रखा है 19 के उपर भी बहुत सारी elements है जो पाए जाते हैं बट अगर वो elements ना भी हो तो भी plants ग्रो कर जाएगा बट अगर इन में से कोई भी elements की deficiency होती है तो उसके deficiency symptoms है उसकी कमी के होने के बज़े से जो लक्षण है वो सामने दिखने लगते हैं चाहे वो पत्यों का पीला होना हो पत्यों का अब तब नस्प damage होना हो ठीक है यह पत्यों का गिरना हो पत्यों का लाल होना हो बहुत सारे symptoms होते हैं आगे बात करेंगे अलग-लग lectures में ठीक है तो यह तो ही ब से जो obtain करता है plants उनको है उनको हम कहते है hydrogen oxygen carbon जो major elements है ठीक है तो अगर आप से पूछा जाए कि plants में सबसे अधिक पाए जाना बाला जो कौन से elements है तो वो 2 है कौन से carbon और oxygen उसके बाद अगर कोई है तो वो है hydrogen इसके अगरों बात करेंगे तो फिर आजाएंगे आपके nitrogen potassium calcium magnesium वगरा वगरा ठीक है यह तो ही बात इनके categorization की कौन से elements कितनी मात्रा में पाए जाता है ठीक यहाँ भी मैंने बताया आपको यहाँ वह हाई यह हाई अर्किल order है जैसे जैसे आप नीचे जाओगे वैसे वैसे इनकी amount गड़ती जाएगी जैसे कि यहाँ हो रहता ठीक है दिया रखना है अब यह जानना जरूरी इसलिए है क्योंकि अगर आप gardening का शौक भी रखते है ना तो आपको पता होना अच्छी कि कौन से elements में जादा डालना है कौन सा कम डालना है वैसे तो यह incomplete है यह तो कुछ भी नहीं आपको बहुत सारा सब कुछ जाना है जिसमें हम बात करने आले आने आले lectures में deficiency symptoms की अगर nitrogen की कमी होती है तो कौन-कौन से symptoms निकल के आते हैं plants में सामने और potassium की होती है तो फिर कौन सा symptoms आता है magnesium होती है कौन से symptoms साता है ठीक है यह पर एक छोटी से हम और बात करेंगे यहाँ पर जो elements है यहाँ पर जो elements हैं तो आपको अगर quick effect देखना है ठीक है instant solution चाहिए तो आप क्या करते हैं इसका solution बनाके plants की जो leaves हैं उन पर spray कर सकते हो spray on leaves मतलब साफ है कि इन तीन elements को plants leaves से भी absorb कर लेता है generally हमने क्या कहता कि जो nutrients है minerals है वो कहा होते है है soil में होते है और minerals को plant क्या करता है roots के जरीए absorb करता है soil से ठीक है बट यह तीन elements ऐसे हैं कि अगर आप इनका solution बनाके plants की leaves पर spray करोगे तो वहाँ से भी यह उनको absorb कर लेता हो instantly quickly उसका effect हमें दिखता है और उसकी deficiency कम हो जाती है इसको यह हम science की वहाँ सामर बोलते हैं foliar application क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं हम foliar application ठीक foliar application तो यह तो बहुत ही basic और short video था categorization का ठीक है अब आगे हम इसी की details में जाएंगे हमें पूर आगे के lectures में हमने यही पढ़ना है बस और जदा details में जानना है step by step level by level हम इसको क्या करेंगे trace out करते जाएंगे अब इसके बाद हम जो पढ़ने वाले हैं हो पढ़ने वाले यह कि हमने देखा होगा कि कोई mineral की जब deficiency होती है किसी भी plant में तो उस deficiency का हमें पता कैसे चलता है उसके morphological symptoms से उसके बाहरी सरेशना पे जो हमें दिखता है जैसे उसकी interesting fact यह आता है कि कई बार हमें क्या उता जो symptoms होते हैं वो हमें plants की प्रानी पत्तियों पे देखते हैं जो की बड़ी और old हो चुकी होती है और कई बार हमें जो इसकी नई पत्तियां निकल ली होती है new young leaves जिसको हम कहते हैं उन पर कुछ symptoms देखते हैं तो इसका भी एक reason है कि अगर कुछ elements की deficiency का symptoms आपको old leaves पर दिख रहा है इसका मतलब आप समझ जाओ कि वो elements है वो mobile है mobile का मतलब है कि यहां से वो migrate करके plant का करता है इनको यहां से extract करके अपने growth part में पहुचा देता है अगर किसी भी plants में उसकी नई leaps पर अगर new leaps पर symptoms दिखते हैं तो आप समझ जाओ कि वो जिस elements की कमी है वो immobile है वो एक जगे से दूसरी जगे plants में नहीं सकता because of वो उसके structure का part है तो structure को अगर break करके जाएगा तो part damage हो जाएगा तो इसलिए उनको बोलते हैं immobile elements से immobile minerals जिसमें आपके 5 आते हैं आने वाले lecture में हम detail में बात करेंगे calcium, sulfur, iron, boron, copper तो जो immobiles होते हैं जिनके deficiency symptoms यंग या new leaves पर दिखते हैं यंग या फिर new leaves पर उनकों क्या बोलते हैं immobile immobile मतलब वो एक जगे से plant के एक पार्ट से दूसरे immobile minerals plant के एक पार्ट से दूसरे पार्ट में move नहीं कर सकते हैं ठीक है कौन कन से मैंने बताया था 5 calcium, iron, sulfur, copper and boron इसकी एक trick है next lecture में बताऊंगा आपको सिंपल से trick है आपको याद हो जाएगा ठीक है तो आज के इस lecture में फिलार इतना ही तो जो समझ में आ गया है समझ दो नहीं आया है रट्टा मारो जिंदा बाद यह अपने हिसाब से कोई sort trick बना सकते हो निमोनिक्स बना सकते हो ठीक है बसे इसमें बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ है नहीं निमोनिक्स यह रटने जासा बस रटने जाला जो चीज है वो है यह कि मैक्रो और मैक्रो इन दोनों में आपको यह पता होना चाहिए कौन से मैक्रो न्यूट्यूट्यूट्यूट्स है कौन से मैक्रो न्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्स है तो इसमें से मेरी राह यह होगी यह आपको याद करने की जरूवत है नहीं hydrogen carbon oxygen आप मैक्रो तो ट्रिक बनाओ जो भी बनाओ ठीक है बाकि यह अपने आप रह जाएंगे चलिए मिलते हैं अगले लक्षर में थैंक्यू सू मच फोर वाचिंग दिस लैक